इमेजिन कीजिए आप कश्मीर गए या फिर आप ऋषिकेश गए, वहाँ पे कोई ना कोई नदी पे आप बोट पे बैठे हुए। बोट में जाते वक्त क्या चीज़ आपको ड्राइव करती है? क्या वो जो पानी का बहाव है वो आपको ले जाता है या फिर आपकी सोच है वो आपको ले जाती है? सही आंसर होगा पानी का बहाव आपको ले जाता है, क्योंकि पानी के बहाव के खिलाफ अगर आपको जाना है तो आपको एक दम लगाना पड़ेगा। उसी तरह से लाइफ काम करती है कि जहाँ पे जिस तरफ पानी का बहाव होता है उसी तरफ हमारी नाव चलती जाती है, और अगर हम उसके खिलाफ जाना चाहते हैं तो हमें लाइफ में दम लगाना पड़ता है, जिससे हमें तकलीफ होती है। ये थॉट हमें कभी ना कभी अपने बचपन में सुना ही होगा कि अपने बहाव के साथ चलो। ये थॉट एक्चुअली आता है इस रिलीजन से, और मैं तो इसे रिलीजन भी नहीं कहूँगा, बल्कि मैं तो इसे फिलोसफी कहूँगा, क्योंकि ये है Daoism. Daoism या फिर Taoism, हम लोग टी से प्रोनाउंस करते हैं, लेकिन इसका असली प्रोनाउंसिएशन है Daoism. Daoism philosophy जो है वो Laozi ने लिखी हुई है अपनी एक किताब Dao De Jing से, और एक और किताब जिसे जनागी कहा जाता है, उन दोनों के मिलाव से बना है Daoism. Daoism जो है वो एक फिलोसॉफिकल टाइप है जो कि आगे जाके रिलीजन बन गया। वो एक फिलोसॉफी है जिस आइडिया को पैकेज करके रिलीजन में फॉर्म किया गया, और कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो हर एक रिलीजन के साथ वही होता है, जो कि हम आगे जाके भी बात करेंगे। अगर हम Daoism एज ए प्रिंसिपल पे जाए तो हम सब ने ये yin yang देखा होगा अपने बचपन में, या कहीं ना कहीं हमने इस चीज़ के बारे में सुना हुआ है कि लाइफ जो है वो एक बैलेंस है, कि yin yang principal जो है वो Daoism का ही पार्ट होता है। yin yang principal के हिसाब से दुनिया में एक अच्छी चीज़ें होती है और बुरी चीज़ें होती है, और पूरी दुनिया जो है वो उसका बैलेंस होती है। मान लीजिए आपका एक दोस्त है, आपका दोस्त जो है वो बहुत ही शांत स्वभाव का है, वो बहुत ही फेमिनिन है, बहुत ही यूथ साइड का है, कि जो दुनिया में मज़े लेने के लिए आता है, कि जो दुनिया से कुछ चाहता नहीं है लेकिन बस दुनिया को प्यार करना जानता है, ऐसा भोला आपका दोस्त है। और दूसरी तरफ हो आप जो कि दुनिया से एक कुछ चाहते हो, जिसका पूरा एक कुछ एम है, या फिर आप बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव हो। ये दो साइड होती है किसी भी पर्टिकुलर इंसान की। अब आप दोनों की दोस्ती जो है वो सबसे ज़्यादा अच्छी होगी, जो कि है because आप एक दूसरे की कमी को फुलफिल करते हो। और हर एक आदमी, ये दोस्ती भी हो सकता है, ये रिलेशनशिप में भी हो सकता है, एक दूसरे की कमी जो पूरी करना है वही एक अच्छा बैलेंस बनाता है। तो yin yang principal जो है वो हम हमारे आसपास भी देख सकते हैं। तो ये जो yin yang का प्रिंसिपल है कि जहाँ पे फेमिनिन और मैस्कुलिन दोनों का एग्जिस्टेंस ज़रूरी है दुनिया के अच्छे से चलने के लिए, जहाँ पे एक स्त्री के स्वभाव और एक पुरुष के स्वभाव दोनों का होना ज़रूरी है। उसी तरह से जो इससे पहले हमने बहाव के साथ चलने की बात की, उसे कहा जाता है Wu Wei प्रिंसिपल, यानी कि आप किसी भी अननेसेसरी एक्शन से दुनिया को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप बस अगर अपने नेचर को डिफाइन करने दो कि तुम्हारी लाइफ क्या होगी, तो उससे आपकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा ईजी हो सकती है। ये रिलीजन का कहना है। अब हम जैसे लोग जो होते हैं उसे छेड़छाड़ करने की एक आदत होती है, लेकिन हम जैसे लोगों को छेड़छाड़ भी हमारी नेचर ही करवाता है कि हमारे नेचर में लिखा हुआ है कि ये आदमी छेड़छाड़ करेगा तो हम छेड़छाड़ कर भी लेते हैं। तो इसका मतलब है कि हम हमारा दाव फॉलो कर रहे हैं। अब कहीं ना कहीं ये जो दाव जो जैसे मैं समझा रहा हूँ, कहीं ना कहीं हिंदुइज्म के धर्म के जैसे लगने लगेगा कि जहाँ पे मैं पर्पस की बातें कर रहा हूँ। तो जी हाँ, ये सिमिलैरिटी जो है ये मुझे भी दिखी Daoism और धर्म में, लेकिन जो Daoism का डेफिनेशन था बुक के अंदर वो थोड़ा डिफरेंट था, वो ब्राह्मण से ज़्यादा मैच करता था। यानी कि हिंदुइज्म में जो ब्राह्मण कहा जाता है कि जहाँ पे सारी सृष्टि उसी ब्राह्मण से बनी हुई है, सारे हर एक आदमी उस ब्राह्मण से बना हुआ है, पूरा यूनिवर्स जो है उस ब्राह्मण से बना हुआ है और उस ब्राह्मण को डिफाइन नहीं किया जाता। यही है दाव। दाव के एक वर्स में लिखा हुआ है, the Tao that can be told is not the eternal Tao, the name that can be named is not the eternal name. कहीं ना कहीं मुझे ओशो की याद दिलवाता है कि जहाँ पे ओशो कहते हैं कि अगर सत्य बोला जाए तो वो सत्य है ही नहीं, कि अगर सत्य को समझाया जा सकता है तो वो तुम्हें सत्य कह ही नहीं रहे, सत्य को बस महसूस किया जा सकता है। वैसे ही दाव को बस महसूस किया जा सकता है। तो हम सबका एक ना एक दाव होता है और उस दाव को हमें फॉलो करना ज़रूरी है। दाव को कोई डिफाइन नहीं कर सकता है, वो हम सब का भी हो सकता है, वो किसी का भी नहीं हो सकता, वो पूरी यूनिवर्स का भी हो सकता है और वो किसी एक चीज़ का भी नहीं हो सकता। अगर हम देखें तो पूरा Daoism सिंप्लिसिटी के बारे में, मॉडेस्टी के बारे में, जो कि आज भी चाइनीज़ या फिर ताइवानीज कल्चर में दिखता है, क्योंकि ये पूरी ईस्टर्न फिलोसॉफी अभी china और ताइवान में बहुत ही ज़्यादा दिखती है। हालांकि china में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट का राज है और वो बहुत सारे रिलीजन्स के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, लेकिन Daoism को एज अ फिलोसॉफी देखा जाता है और बहुत सारे लोग china में आज भी उसे प्रैक्टिस करते हैं। और chinese government हालांकि उस चीज़ को पसंद नहीं करती, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं अपने कल्चर को बचाना चाहती है, अपने कल्चर को रिस्पेक्ट करना चाहती है। तो Daoism एज अ कल्चर अभी भी china में एग्जिस्ट करता है और ये जो सिंप्लिसिटी और मॉडेस्टी का कल्चर जो है वही उसे लड़ाई करने से रोकता है, वही उसका एग्जिस्टेंस रहने देता है। इसके अलावा बहुत सारे पॉपुलर सेलिब्रिटीज़ भी हैं, जैसे कि ब्रूस ली, जिन्होंने Daoism के बारे में बहुत बात की। ब्रूस ली का जो फेमस कोट है वाटर का, वो भी Daoism से ही इंस्पायर्ड था। That was Daoism. अगर आपको मज़ा आया तो आपको मेरी ये पूरी रिसर्च जो है वो पढ़नी चाहिए। PDF आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको Daoism के बारे में ज़्यादा जानना है तो। उसमें मैंने डिसएग्रीमेंट्स और उन सब सारी चीज़ों के बारे में भी बात किया है, तो आप उस PDF को ज़रूर फॉलो कीजिए। उसी की तरह एक शांत रिलीजन जो कि इंडिया में एग्जिस्ट करता है वो है जैनिज़्म। चलिए उसके बारे में बात करते हैं।